हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे और आप सबका पढ़ाई भी सही से चल रहा होगा। हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं हिस्ट्री का जो तीसरा टॉपिक है, याद रखिएगा जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। बहुत सारे क्वेश्चन ये सिलेक्टेड लिए हैं और विस्तार से भी हम आपको बताएंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं तीसरा स्टेप। देखिए क्या है, तो ये तीसरा स्टेप है बौद्ध धर्म और जैन धर्म। देखिए सबसे फर्स्ट नंबर पॉइंट है कि गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। ईसा पूर्व है, याद रखिएगा, ईसा पूर्व जो उल्टा गिनती चलता था। अगला क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध का जन्म स्थल कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा लुम्बिनी में हुआ था। लुम्बिनी बिहार ही में पड़ता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि वह आधत्म बौद्ध साहित्य जो बुद्ध के विभिन्न जन्मों के कथाओं के विषय में है क्या है? तो याद रखिएगा जिसको बोलते थे जातक। क्या बोलते थे? तो जातक बोलते थे। अगला है कि त्रिपिटक क्या है? त्रिपिटक, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है, तो याद रखिएगा बौद्धों का ये त्रिपिटक धर्म जो है ग्रंथ, तो याद रखिएगा वो बौद्ध, बौद्धों का है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि बुद्ध ने किस स्थान पर महापरिनिर्वाण, जिसको मृत्यु प्राप्त नहीं किया गया था, तो याद रखिएगा ये कुशीनगर में। कहा? तो कुशीनगर में। अगला पॉइंट है कि भारत में सबसे प्राचीन विहार है, तो याद रखिएगा नालंदा। किसको बोलते हैं? तो नालंदा को ही बोला जाता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, अगला पॉइंट क्या कहता है। अगला पॉइंट आपके सामने है, देखिए क्या है पॉइंट। ये कहता है पॉइंट, ध्यान से सुनिएगा, देखिएगा कि बुद्ध की मृत्यु के बाद प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? तो याद रखिएगा महाकश्यप थे। क्या थे? तो महाकश्यप। अगला है क्वेश्चन, नागार्जुन कौन थे? तो नागार्जुन कौन थे भाई? तो बौद्ध दार्शनिक थे। नागार्जुन कौन थे? तो बौद्ध दार्शनिक थे। अगला पॉइंट है किस नगर में प्रथम बौद्ध संगीति सभा आयोजित नहीं की गई थी? तो याद रखिएगा राजगृह में किया गया था। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। अगला क्वेश्चन है कि अष्टांगिक, अष्टांगिक ये मार्ग की संकल्पना अंग है। तो याद रखिएगा धर्म चक्र परिवर्तन ये सूत के विषय वस्तु का, याद रखिएगा। अगला पॉइंट है कि मिलिंद, मिलिंद पढ़ो राजा मिलिंद और किस बौद्ध, किस बौद्ध भिक्षुक के मध्य संवाद के रूप में है? तो याद रखिएगा नागसेन। कौन थे? तो नागसेन। अगला क्वेश्चन है कि महायान बौद्ध धर्म में बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और किस अन्य नाम से भी जाने जाते थे वो? तो याद रखिएगा ये पद पाणी। क्या है? पद पाणी। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा ये क्या कहता है क्वेश्चन। देखिए, अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को अवश्य लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए अगला पॉइंट कहता है कि बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म दोनों ही विश्वास करते हैं कि, याद रखिएगा ये कर्म तथा पुनर्जन्म, कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही हैं। इस ये जैन धर्म और बौद्ध धर्म में है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि कनिष्क के शासन काल में, कनिष्क के शासन काल में चतुर्थ बौद्ध संगीति या सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? तो याद रखिएगा कुंडलवन। क्या है? कुंडल वन, जिसको कुंडल वन ये कश्मीर में पड़ता है, याद रखिएगा कुंडल वन। अगला ध्यान से सुनिएगा क्वेश्चन है कि तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित हुई थी? तो याद रखिएगा पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी, ध्यान रखिएगा। अगला हम लोग जानेंगे बुद्ध के जीवन से जुड़े प्रतीक, कि बुद्ध भगवान से जुड़े कौन-कौन प्रतीक है, याद रखिएगा। जो सबसे फर्स्ट नंबर में हाथी, हाथी से क्या है? तो बुद्ध के गर्भ में आने का प्रतीक, कि बुद्ध भगवान के गर्भ में आने का प्रतीक तो हाथी से ही मिलता है। अगला है कि कमल, कमल से है तो जन्म का प्रतीक, जन्म का प्रतीक। जबकि तीसरा है ध्यान रखिएगा सांड, सांड से यौवन का प्रतीक है, ध्यान रखिएगा। चौथा है घोड़ा, घोड़ा से ये गृह त्याग, क्या? गृह त्याग का प्रतीक है घोड़ा, याद रखिएगा। चौथा ये पांचवा हमारा हो गया पीपल। पीपल से ही ज्ञान का प्रतीक है, पीपल के नीचे ही ये बौद्ध भगवान का याद रखिएगा ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ था, याद रखिएगा। शेर से संबंधित है समृद्धि का प्रतीक, याद रखिएगा। अगला है कि पद चिन्ह, पद चिन्ह से संबंधित है, ध्यान रखिएगा निवाण का, याद रखिएगा निवाण का प्रतीक। अगला ध्यान रखिएगा कि स्तूप, स्तूप से संबंधित है मृत्यु का प्रतीक, स्तूप से संबंधित है मृत्यु का प्रतीक, ध्यान रखिएगा। अब हम लोग देखेंगे अगला कि बौद्ध धर्म से क्या-क्या संबंधित है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए ये क्वेश्चन कि गौतम बुद्ध का गुरु कौन था। कई बार एग्जाम में आ चुका है, याद रखिएगा। आलार, आलार कलाम है जो गौतम बुद्ध का गुरु थे, याद रखिएगा। अगला है कि बुद्ध में वैराग्य भावना किन चार दृश्यों के कारण बलवती हुई? तो याद रखिएगा बुढ़ा, रोगी, लाश और सन्यासी के द्वारा ही उनका बल बुद्धि आया था, याद रखिएगा। अगला ध्यान रखिएगा, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए? तो याद रखिएगा श्रावस्ती में। कहाँ? तो श्रावस्ती में। अगला ध्यान रखिएगा क्वेश्चन कि बुद्ध शिक्षा बौद्ध शिक्षा का केंद्र था, तो विक्रमशिला। कहाँ? विक्रमशिला, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? तो सांची का स्तूप, जिसको सांची में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि किस शासक ने बौद्धों को, किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी? तो याद रखिएगा धर्मपाल ने किया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस की, किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगीति को संरक्षण प्रदान किया गया था? तो याद रखिएगा अशोक। कौन? तो अशोक। किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगीति को संरक्षण प्रदान किया गया था? तो अशोक, याद रखिएगा। अगला है कि बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना किस भाषा में की गई थी? तो याद रखिएगा पाली भाषा में ये की गई थी। अगला हम लोग देखते हैं आगे अगला पॉइंट, ध्यान से देखिएगा।
अगला पॉइंट है कि कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो याद रखिएगा वसुमित्र ने अध्यक्षता की थी, वसुमित्र। ध्यान से क्वेश्चन को सुनिएगा कि कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगीति आयोजन की गई थी तो याद रखिएगा उसकी अध्यक्षता कौन किया था भाई? तो वसुमित्र ने किया था। अगला क्वेश्चन है कि मठ, मंदिर और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो याद रखिएगा बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? तो याद रखिएगा बिंबिसार के शासनकाल में दिए गए थे। अगला क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ में ही दिया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो याद रखिएगा महाप्रजापति गोमती। कौन? तो महाप्रजापति गोमती। अगला क्वेश्चन है कि बोध गया स्थित है कहाँ में, कहाँ पर स्थित है? तो बिहार राज्य में स्थित है बोध गया जिला है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि जातक किसका ग्रंथ है? तो जातक याद रखिएगा बौद्धों का ये ग्रंथ है, याद रखिएगा। अगला है कि सिद्धार्थ, जिसको बुद्ध भगवान को ही सिद्धार्थ ये बचपन का नाम था, को ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो याद रखिएगा बोध गया में हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहाँ इति कहलाता है? क्या बोला कि सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है, तो याद रखिएगा धर्म चक्र प्रवर्तन ही कहलाता है। अगला हम लोग देखते हैं पॉइंट, ध्यान से देखिएगा कि अगला क्वेश्चन कि आपका किसी भी अगर एग्जाम में आए तो याद रखिएगा आपसे क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये बौद्ध धर्म ने समाज के किस किन वर्गों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला? बौद्ध धर्म ने समाज के किन वर्गों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला? तो याद रखिएगा महिला और शूद्र, महिला और शूद्र, ध्यान रखिएगा। अगला पॉइंट है कि बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक क्या था? तो गृह त्याग का प्रतीक था घोड़ा। कई बार ये भी सवाल आ चुका है एग्जाम में। गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुड़ी भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? तो याद रखिएगा कपिल वस्तु में ही की गई थी। अगला क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम ये शून्यवाद, सर्वप्रथम शून्यवाद शून्यता।
का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम है, तो याद रखिएगा नागार्जुन है। अगला क्वेश्चन है कि किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? तो याद रखिएगा अशोक। कहाँ? तो याद रखिएगा अशोक, जो पाटलिपुत्र का ही था, याद रखिएगा। अगला हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं कि सांची क्यों विख्यात है। तो सांची क्यों विख्यात है भाई? तो याद रखिएगा सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप था, इसलिए सांची विख्यात है, याद रखिएगा सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है। अगला क्वेश्चन है कि किस भाषा का ज्यादा प्रयोग बौद्ध निवाद के प्रचार के लिए किया गया है? तो याद रखिएगा पाली भाषा का ही प्रयोग किया गया है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा कुंडलग्राम में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, किसे एशिया की रोशनी, जिनको द लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है, तो गौतम बुद्ध को ही कहा जाता है। ये भी कई बार एग्जाम में आ चुका है, ध्यान रखिएगा। एशिया ऑफ, याद रखिएगा द लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है गौतम बुद्ध को ही। अगला क्वेश्चन है कि बुद्ध के जीवन की किस घटना को ये महाभी महाभिनिष्क्रमण यानी के रूप में जाना जाता है? तो याद रखिएगा उसका ये गृह त्याग, ये ग्रह त्याग लिख दिया गया है लेकिन गृह त्याग होगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध की मां किस वंश से संबंधित थी? तो याद रखिएगा कोलीय वंश से संबंधित थी। अगला क्वेश्चन है कि किस राजा के एक अभिलेख से सूचना मिलती थी, मिलती है कि शाक्य यानी मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? तो याद रखिएगा अशोक। ठीक, ये भी कई बार एग्जाम में आ चुका है, देख लीजिए आपके सामने है यूपी एसी, ये कितना तो मेंस में हुआ था 2011 में, 7 में भी, 4 में भी आ गया है एग्जाम में, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने उपस्थित है, देखिए क्या कहता है। नोट याद रखिएगा, युक्ति जिसको ज्ञान यहाँ से मिलता है आपको, कि मौर्य वंशीय शासक अशोक के रूमी, रुमीन देई अभिलेख, रुमेन देई अभिलेख से सूचना मिलती है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। इस अभिलेख में लुम्बिनी को बुद्ध का जन्म स्थल होने के कारण इसे कर छूट प्रदान करने की घोषणा भी उल्लेख है। याद रखिएगा कि कर वहां से छूट मिले कुछ, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्म चक्र ये प्रवर्तक किस स्थान पर ये दिया था? तो याद रखिएगा सारनाथ में ही दिया था। कई बार एग्जाम में आ चुका है ये सैतालीस व बीपीएससी प्री एग्जाम में 2005 में, जबकि यूपीएससी मेंस में आया है 2004 में, जबकि एमपी पीएससी में प्री एग्जाम में उन्नीस सौ निन्यानवे में, जबकि एमपी पीएससी में प्री में उन्नीस सौ इक्यानवे में भी सवाल पूछ चुका है। याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा ये क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने उपस्थित है, ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन अच्छे तरह से समझिएगा, बार बार ये क्वेश्चन आते रहता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा ज्ञान ये युक्तियां कि गौतम बुद्ध ने ज्ञान प्राप्ति के बाद सबसे पहले सारनाथ, जिस वाराणसी में पड़ता है, के निकट पांच ब्राह्मण सन्यासियों को पहला उपदेश दिया। इन प्रथम उपदेश को याद रखिएगा धर्म चक्र प्रवर्तन ये कहा जाता है। किसको नहीं कहा जाता है? तो धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे, याद रखिएगा श्रावस्ती में दिए थे। अगला क्वेश्चन है कि महावीर का जन्म किस क्षेत्रीय गोत्र में हुआ था? तो याद रखिएगा जात्रिक। कौन? तो जात्रिक। अगला क्वेश्चन है कि महावीर की माता का नाम क्या था? तो त्रिशला था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन कि महावीर का मूल नाम क्या था? तो वर्धमान था। महावीर जी का नाम क्या था? तो महावीर का नाम था वर्धमान, याद रखना है। महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो याद रखिएगा पावापुरी में हुई थी। अगला क्वेश्चन है कि जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? तो याद रखिएगा ऋषभ देव थे। अगला क्वेश्चन है कि जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म के जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए? तो याद रखिएगा 24 तीर्थकर थे। जैन धर्म परंपरा के अनुसार महावीर कौन से तीर्थकर थे? तो याद रखिएगा चौबीसवें, वो लास्ट ही थे, याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपके सामने उपस्थित है, ध्यान से देखिएगा।
बहुत ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। बहुत इसमें भी सेलेक्ट नहीं हुआ है, बहुत सारे पॉइंट को सेलेक्ट किया गया है, अच्छे तरह से पढ़िएगा, विस्तृत जानिएगा, तभी आपसे सवाल सॉल्व नहीं हो सकते हैं। जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण कहाँ हुआ था? तो सार्वभौमिक सत्य से हुआ था, याद रखिएगा। अगला है क्वेश्चन कि जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर और संप्रदाय के संस्थापक थे, तो याद रखिएगा स्थूल भद्र थे। क्या थे? स्थूल भद्र थे। जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे स्थूल भद्र थे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि जैन तीर्थकर ये पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित निचार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने पांचवें ब्रा महाव्रत यानी के रूप में क्या जोड़ा? तो याद रखिएगा ब्रह्मचार्य जोड़ा। अगला क्वेश्चन है भागवत महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? तो याद रखिएगा जामिल। क्या था? तो जामिल। अगला क्वेश्चन है कि त्रिरत्न सिद्धांत, साम्यक धारणा, साम्यक चरित्र, साम्यक ज्ञान जिस धर्म की महिला है वह है, तो याद रखिएगा जैन धर्म से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि दिलवाड़ा के जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? तो चालुक्यों, जिसको ये सोलंकियों ने करवाया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, क्या कहता है कि शायद वाद सिद्धांत है, तो जैन धर्म का ही याद रखिएगा ये सिद्धांत है। अगला क्वेश्चन है कौन सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? तो याद रखिएगा ये चौदह पूर्व। अगला क्वेश्चन है कि जैन साहित्य को कहा जाता है, जैन साहित्य को कहा जाता है ये आगम। क्या कहा जाता था? आगम। अगला क्वेश्चन है कि जैन ग्रंथ ये कल्प सूत्र के रचयिता है भद्रबाहु है। कौन है? तो भद्रबाहु है, याद रखिएगा। जैन ग्रंथ ये कल्प सूत्र की रचयिता कौन है? तो भद्रबाहु है। अगला क्वेश्चन है कि अनेकांतवाद, अनेकांतवाद किसका क्रोण जिसको केंद्रीय सिद्धांत एवं दर्शन है? तो याद रखिएगा जैन मत। अगला क्वेश्चन है कि महाजन महान धार्मिक घटना ये महामस्तकाभिषेक किससे संबंधित है और किसके लिए की जाती है? तो याद रखिएगा बाहुबली। कौन है? तो बाहुबली को। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहाँ हुआ था? तो पाटलिपुत्र में हुआ था, जो पटना के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि द्वितीय जैन महासभा का आयोजन कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा वलभी में हुआ था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए समझिए, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है कि जैन साहित्य का संकलन किस भाषा एवं लिपि में है? तो याद रखिएगा प्राकृति व अर्ध मगधी में है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि कौन बुद्ध के जीवन काल में ही संघ संघ प्रमुख होना चाहता था? तो याद रखिएगा देवदत्त। कौन? तो देवदत्त। अगला क्वेश्चन है कि हेलियोडोटर हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख संवर्धित है। तो याद रखिएगा संदर्भित नहीं है तो केवल वासुदेव से, केवल वासुदेव से। अगला क्वेश्चन है कि आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो याद रखिएगा मखली मखली गोसाला, मखली गोसाल है। अगला क्वेश्चन है कि भागवत संप्रदाय के विकास, भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? तो याद रखिएगा हिंद यूनानी, हिंद यूनानी का सबसे अधिक योगदान था। वासुदेव यानी कृष्ण, वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की? तो याद रखिएगा सातयोतो। क्या तो सातयोतो ने, याद रखिएगा। प्राचीनतम विश्वविद्यालय कौन सा था? तो याद रखिएगा नालंदा विश्वविद्यालय सबसे प्राचीन था, यानी पुराना। अगला हम लोग ये कल हम लोग जानेंगे कौन? तो चार नंबर महाजन पदकाल। क्या महाजन पदकाल हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, नमस्ते, नमस्कार।